नमस्कार, तो उत्तरप्रदेश की फर्स राउंड की चोईस फिलिंग का आखरी दिन है, तो मुझे लगा कि अब समय आ गया है आपको यह बताने का कि अगला स्टेप क्या होगा, और देखिए मैंने पहले भी का था, कुछ चीजी ऐसी है जो हम सब को पताते हैं, कुछ चीज कॉलिज थे, और आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं तो, और इन तीस कॉलिज को हमने छे सेटर हो हमेशा कहते हैं कि यह कॉलिज परमिट्टेड यह एकनाइज है, कि इसमें क्लिनिकल पीजी चल रहा है, इस कश्केहें कोंस है, कि साल में स्टार्ट हुआ था और टोटल पै जानकार हैं, उसके साफ से हमें प्रियाट्टी लिस्ट मनाते हैं, आप समलिजे त्गडिमन एके कॉलिज में कॉल करके, तो इस प्रियाट्टी इसाफ से सब करूल अलगोत है, हमारे पास इस भी क्लाइंट है, जिन्होंने नुमबर बन पे हिंद बारा मंकी रख है, सब्सक्राइब बनाते हैं, उसके साफ से फिर आपने सारे कावेच लिए, और इन में से एक जगा पर आप जाके, अपना नोडर सेंटर में जाके, डॉक्यमन वेरिफाई, प्लस ड्राफ्ट जमा कर आके आगे, करेट, अब हमने चॉइस फिलिंग कर दी है, सीट रॉर्डमेंट होगे, हमारा अगला काम क्या है, कि हमें सीट मिले, और मिलने के बाद हम क्या खरे, देखे हम ये बार-बार कहते हैं जाए उत्वा पर्देश में दो सीनरे रॉने वाले हैं, जाए गल्मेंट जाए प्राइपेट, ठिके अगर आपको सीट मिली और आपने नहीं ली, अभी उसकी बात करते हैं, ठीक है ना, सीट मिली और आपके नहीं ली, चाहे वो आपकी सरकारिय कॉलिज के सीद थी, चाह में आपको एक दिरह से पेनलाइज करके निकाला नहीं जाता है तो आप राउंड टू को दुबारा पैसे दिखे दुबारा शामित हो सकते हैं यह तो हो गया उनके लिए जिको सीट मिलेगी और वो नहीं लेंगे अब बात करते हैं सीट मिली और आप ले रहे हो फिर दो बात है सीट सरकारी मिली या प्राइबट मिली ठीक है न तो उसके चलेंगे स्टाप बस तक पहले चलो अपिर आपको मैं दिखाया है तो कॉंसली परीक्रिया की इसमें आपका क्या होगा ठीक है न चीर तो आप देखिए का उसमें इसमें कॉलिज़ अलग-लग आ जाते हैं मैं अगर आप नहीं लेते हैं तो आपको अप्गेड को जाओगे तो आपको वो सीट फोड़ जाती है यूपी में और खास बात है अगर आपने सीट ले ली अभी उस पर डिटेल में आगे ना कैसी लेनी है जिसे नहीं लीए सीट ले ली और अपक्रेड में आपके सीट लेनी की प्रॉसर्स कीती होँगा दुबारह करनी पढ़ेगी वरना आपके सीट कैंसल हो और आप Mopa Pip round में इन्होंने क्लियर भूल दिया कि Mopa Pip round में जिसब्फो पहले बंदा सीट अबंटिद नहीं हुई ठीक ना इसका मंदल कि अगर आपको इसमें एमसेजी की तरह नहीं है कि आपने दुबारा से दोला और खराब करें कि आप दुबारा से मौपप में आ जाए अगर आपने फस्ट रांड में आपको सीट मिल गई थी आपने चाहिए अपने दोला खराब करते हैं और सीट नहीं ली किसी भी बज़ा से तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग आप सब्सक्राइब करना चाहिए तो फस्ट रांड हो या सेकेंड रांड हो अगर आपको सरकारी कॉलेज मिलता है तो आप सीधा सरकारी कॉलेज में जाएंगे अपनी लेटर जो आपको मिला है और सीधा सरकारी कॉलेज में जाएंगे और अपनी सीट को एड्मिशन खतम कीजिए प्रैवेट कॉलेज वालों को वही ध्यान रिखना है इसमार फिर से नोडल से एडिक्टार है पर देखिए यह लास्ट यह टाइम वाले नहीं है तो इस होती है ना आपको जो कॉलेज अलोकेट होए उसकी जो एक्सेक्ट्यूशन फी है जो उत्तरपते सकार ने बता रखी है वो ट्यूशन फी का एको डिमांड ड्राफ्ट बनमाएंगे ठीक है ना और लेकिन वो डिमांड ड्राफ्ट होगा उसी के नाम पर डीजी अन्वी अब देखे अगर आपको गई करियर, एरा, टीएस मिश्रा, इंटीगरल या परसाथ, मिश्री लखनूव वाले अगर कॉलेज मिलते हैं तो आप जहेंगे किंग जोर्ज लखनूव में अगर आपको हिंद बारा बंकी मायो या हिंद मिला तो आप जहेंगे डॉक्टर लाम पुराने से डिफरेंट होगा, वहां पर आप टूशन जी का ट्राफ्ट और क्या कहते हैं उसको ओरिजिन डॉक्टर लेकर यहां जमा करा करेंगे, ठीक है ना, और ट्राफ्ट जैसा कि हमने खा कि वो फिर से DGMD के नाम पर ही बनता है, विसलिए इतर से आप इनको पैसे द देते हैं, यह हो गया, आपने admission ले लिया, और इसी दोरण जब आप इनके पास जाएंगे, तो आप इन्हें बताएंगे कि आप अप गेड़ी के लिए जाना चाहते हैं, या नहीं जाना चाहते हैं, राइट, अब आजाते हैं जी, जो उपर वाला point था, इसमें कुछ खास हो, आप समझें, तो third point है, तो अभी तो clear हो रहा है, सरकारी college में seat मिलते हैं, सीधा सरकारी college चले जाना, private में जो page 16 में इस लिए होई है, जैसे जो जहां जहां को मिली, आपने वहां वहां पर जाना है, उसके इसाब से, same draft लेके, ठीक है, अब देखिए, सबसे पहले बात यह होती है, कि just for, आपने जो दोला और पर दिये है, और आपने कोई भी seat अगर आपको नहीं मिली, तो अब आपको उसी noodle center में, जहां पर आपने जमाफीस कराई थी, महां पर जाके अपने पैसे वापस ले आई है, ठीक है, जिनको कोई भी seat नहीं मिली, basically जो, जिनको allowed हो ग कोई दिक्कत नहीं है, तो round 1 में आपने seat ले ली, similarly आपको किसी भी और college में seat मिल जाती है, राइट, वो कहते हैं कोई बात नहीं, आप आईए, और यह round 1 के बात की बात है, आप round 2 की choice filling से पहले, वो date example भी देते हैं, कि अगर choice filling, UP ने अनौन्स किया, कि पंदरा से start हो रही ह तो आप 12 तरीक, शान को चार मिते हैं, तो दो दिन कटके, 14 और 13 कटके, 12 तरीक अगर आप त्याक पत्र दे देंगे, उसी नोडल सेंटर में जाकर, तो आपको पूरा 2 लाग वापस मिल जाएगा, और जो आपको 10 परतिशत कटके आपको वापस मिल लगए, देखें, 10 परत असलने हैं, यह हो गया, अब सेम रूर चलता है सकंट में, अब क्या फरक यह है, कि सैंट रांड के बाद अगर आप फिर से रिजाइन करना चाहते हैं, तो कोई दिक्त नहीं, अब सैंट रांड के बाद अब तो मॉप अप आता है, तो फिर से Mmm लोजिक है कि मॉप की उन्ह आपके रिजाइन कर दोगे सीट तो फिर इस पर 50 पर तेशन पैसा कटेगा आपकी जो आपने ट्विशन फी जमा कर रहे थी रहे और वह दो लाग भी वापस वापस कर देजाएगे मौपप राउन के बाद कामी दिखकर दो जाती है और तब तक मैं तुबारे वीडियो प्रॉपरा बना दूँए एक बाद मौपप पे पहुंचेंगे कि तब चाट्या होने वाला है अगर आप मौपप राउन में सीट लेने के बाद रिजाइन करती है लेकिन एक चीज़ जो जूपी में बस खास थी ठीकर राउन वन या टू में आपको एक बे सीट अलोकेट हो जाती है चाप ले ना ले अपकोर्स आपने में दोला उसके खराब कर दिये ले फेड़ा मौप पर राउन के लिए एलिजिबल बिल्कुल भी नहीं रहेंगे और आप ने चाहिश्तिफा दिया त्याक पत्र दिया तो आप मौप पर राउन के बाहर होंगे यह सिंबल सा प्रॉसेस है जैसा कि मैंने कहा कि जो ड्राफ्ट है प्राइवट कॉलिज का वह हम आप वहीं पर जाके जमा करेंगे ठीक है तो यह होगा आपके लिए पूरी जानकरी धन्यवाद नमस्कार